Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम 3rd class के विषय परिवेश अध्ययन की पुस्तक jharokha का पाठ ग्यारह है, Pani ki baat kallu kauve ke sath का पेज नंबर 88 और 89 इस वीडियो में सीखेंगे। तो देखिए बच्चों, इस तस्वीर को ध्यान से देखो, ये कौन है बताओ शाबाश। हाँ, ये कल्लू कौवा है, है ना। और कल्लू कौवे के साथ हम कई जगह पर घूमे हैं, है ना। और आज इस वीडियो में हम कल्लू कौवे के साथ ही पानी की बचत करना सीखेंगे। तो बच्चों, पानी की बचत करना हम सबके लिए बहुत ही ज्यादा अनिवार्य है। अब देखिए पानी की बचत। अब कल्लू उड़कर एक घर की मुंडेर पर जा बैठा। यहाँ देखो बैठा है ना। वहां उसने लोकेश को अपनी माँ के साथ बातचीत करते हुए सुना। ये देखो बच्चों, ये कौन है बताओ, इस लड़के का नाम बताओ शाबाश, क्या है? लोकेश। और ये है उसकी मम्मी। लोकेश ने गिलास में से एक तो घूंट पानी पीकर बचा हुआ पानी फर्श पर गिरा दिया था। ये देखो क्या किया है लोकेश ने, पानी पिया, जितना पीना था उतना पी लिया और बाकी फर्श पर गिरा दिया। फिर उसकी माँ ने कहा कि तुमने पानी फर्श पर क्यों फेंक दिया, पानी को ऐसे बर्बाद नहीं करना चाहिए। अब आगे है बच्चों, सोचो और लिखो। क्या तुम भी गिलास में बचे हुए पानी को फेंक देते हो? यदि नहीं तो उस पानी का क्या करते हो? बताओ बच्चों, फेंकते हो क्या? हाँ, तुम में से कई बच्चे तो ऐसे फेंक भी देते होंगे, है ना। लेकिन बच्चों, हमें वैसे पानी फेंकना नहीं चाहिए, ठीक है। देखो इसका आंसर क्या होगा, नहीं, मैं उस पानी को घर में रखे गमले में डाल देती हूँ। आगे क्वेश्चन है, वह पानी किस काम आ सकता है? तो वह पानी पेड़ पौधों को देने के काम आ सकता है। तुम्हारे घर में फल व सब्जियां धोने के बाद उस पानी को किस काम में लाया जाता है? पेड़ पौधों को दे देते हैं, ठीक है। जिस भी अगर हमें फल सब्जियां धोई है, वो पानी बच गया है, वो पानी वो हम पेड़ पौधों को दे देना चाहिए। तभी आगे देखो, तुम सभी स्कूल में पानी पीने के पानी की बोतलें लेकर आते हो। तुम सभी स्कूल में पीने के पानी की बोतलें लेकर आते हो। यदि पूरी छुट्टी के बाद सभी अपनी अपनी बोतलों में बचे हुए पानी को स्कूल में लगे पेड़ पौधों में डालें तो अनुमान लगाओ कि कितने पानी की बचत होगी। बताओ बच्चों, ढेर सारा पानी बच जाएगा, है ना। तो इस तरह से हमें पानी को व्यर्थ होने से हमेशा बचाना चाहिए। अब है बारिश का पानी। बारिश के पानी के बारे में समझो बच्चों। क्या तुम जानते हो कि पानी का मुख्य स्रोत बारिश है?
यह कभी कम होती है और कभी ज़्यादा। तुमने यह भी देखा होगा कि बारिश होने के कुछ समय बाद खुले मैदानों, पार्कों आदि में पानी ठहरा हुआ दिखाई नहीं देता। देखा है ना बच्चों? जब बारिश होती है तो बारिश जब हो रही होती है तब तो हम देखते हैं पार्क जो है वो पानी के भरे होते हैं और थोड़ी सी देर बाद ही हम देखते हैं कि पार्क खाली हो गए हैं। वो किस तरह से होता है पता है? वहाँ पर पार्क में एक टैंक बनाया होता है और सारा पानी जो है पाइपों के थ्रू टैंक में चला जाता है और बारिश का पानी इकट्ठा कर लेते हैं। आगे है चर्चा करो। बारिश का पानी बहकर कहाँ चला जाता है? ये बताओ। नदी नालों में। और बारिश का पानी जब पार्क की बात भी चल रही थी तो बहुत सारे पार्कों में तो ऐसा होता है, टैंक बना लेते हैं, लेकिन कई पार्क में नहीं होता है तो उनका पानी बहकर नदी नालों में भी चला जाता है। आगे है कि बारिश के पानी को तुम किस प्रकार इकट्ठा कर सकते हो? टैंक बनाकर। ठीक है ना? किस तरह से इकट्ठा कर सकते हैं हम? टैंक बनाकर पानी को इकट्ठा किया जा सकता है। कम बारिश वाले स्थानों पर वर्षा के जल को इकट्ठा करने के लिए घरों में टैंक बनाए जाते हैं। बच्चों, अच्छी लगी ना कल्लू के साथ पानी की बात? है ना? अब देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, आप इस तस्वीर को ध्यान से देखो बच्चों। और तस्वीर के नीचे क्या लिखा है? वर्षा जल संग्रहण के लिए टैंक। तो अब इस चित्र को देखकर बताओ कि इसमें क्या हो रहा है। बताओ शाबाश। बारिश हो रही है है ना? ये एक घर बना हुआ है और घर की छत के चारों ओर मुंडेर बनी हुई है है ना? और पानी छत के ऊपर गिरता है और यहाँ से छत से एक पाइप नीचे की गई है और ये पाइप एक टैंक के अंदर छोड़ दी गई है। तो अब अंदाज़ा लगाओ क्या क्या हो रहा है इसमें। बारिश हो रही है, इसका पानी छत पे जाएगा, छत से पाइप के थ्रू आता आता इस टैंक में इकट्ठा हो जाएगा। इसी को हम जल संग्रहण करना भी कहते हैं। जल को इकट्ठा करना, वर्षा के जल को यहाँ पर इस टैंक में इकट्ठा किया जा रहा है ताकि समय आने पर इस पानी का यूज़ किया जा सके। अब आगे देखो और लिखो। दिए गए चित्र को देखो, वर्षा का पानी छत से पाइप द्वारा कहाँ इकट्ठा हो रहा है? अब चित्र को मैंने दिखाया ना, बताओ वर्षा का पानी कहाँ हो रहा है? टैंक में। तो हम यहाँ लिख देंगे टैंक में।
आओ ये भी करें। अपने घर की किसी दीवार या मुंडेर पर मिट्टी के एक छोटे बर्तन में पानी भरकर रखो। जो पक्षी वहाँ पानी पीने के लिए आए, उनके नाम लिखो। तो बच्चों, ये काम आपको खुद ही स्वयं करना है। यहाँ पर जो भी पक्षी आए, कबूतर तो आपको लिखना है कबूतर। मान लो आ गई चिड़िया तो यहाँ पर लिखोगे चिड़िया। मान लो आ गया तोता तो इस तरह से आपको यहाँ पर जो जो पक्षी आप अपने घर की मुंडेर पर या दीवार पर पानी का बर्तन रखना और फिर देखना, जो भी पक्षी आते हैं, उन पक्षियों में तीन पक्षियों के नाम आपको यहाँ पर लिखने हैं। आगे क्वेश्चन है हमारा, पानी संबंधी कोई गीत या कविता कक्षा में सुनाओ। तो बच्चों, आजकल तो कक्षाएँ तो आपको पता ही है, चल नहीं रही है, कोविड नाइन्टीन के कारण स्कूल बंद है, इसीलिए आप अगर आपको कविता आती है तो अपनी मम्मी को भी सुनाइए, नहीं आती तो अपनी मम्मी से पूछिए, ठीक है? तो बच्चों, फिर मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।